नमस्कार, आप सभी का स्वागत है EduEvoke Academy में। आज हम सीखेंगे pair of linear equations in two variable को सॉल्व करना बाय Cross-Multiplication method. अब ये Cross-Multiplication method जो है इसको कैसे अप्लाई करेंगे किसी भी linear equation के पेयर पे, चलिए सीखते हैं। हमारे पास जनरल इक्वेशन होती है a one x plus b one y is equal to c one और दूसरी इक्वेशन होती है a two x plus b two y is equal to c two. अब हमें इन इक्वेशन को सोल्व करना है Cross-Multiplication method से। अब Cross-Multiplication method कैसे अप्लाई होता है वो हम आपको सिखाते हैं। सबसे पहले तो आप x लिखिए, फिर y लिखिए और माइनस वन लिखिए। अभी देखो ये कांस्टेंट है, a one है इसमें, बी वन है, सी वन है, इसमें ए टू है, बी टू है और सी टू है। अगर मैं x की बात करता हूँ, अगर मैं x को लूँगा तो x के x तो इनके साथ है, तो उसके अलावा जो ये चीज़ें बची मैं इनको उनके साथ लिख दूंगा। तो यानी कि क्या बचा, b one b two c one c two. अब नेक्स्ट आता है y, y के नीचे हमें लिखना है, तो अब वो चीज़ y के साथ नहीं होनी चाहिए, y के साथ तो ये चीज़ है तो हमें ये छोड़ देनी है, बाकी लिखना है। अच्छा, ये साइक्लिक में लिखा जाता है, इसके बाद c के बाद सीधा फिर a से फिर शुरू होगा। अब c ऑलरेडी हम यहाँ पे, c तो ऑलरेडी यहाँ पे आ चुका है, तो अब क्या लिखना है, अब हमें ये वाला लिखना है ए वन ए टू। उसके बाद में जब कांस्टेंट टर्म की बात है तो सी वन सी टू को हमें छोड़ना पड़ेगा और उस केस में हमें इन दोनों को लेना पड़ेगा। A one A two already लिखा हुआ है तो आ जाएगा बी वन बी टू। बस यही अप्लाई करना है और हमारा Cross-Multiplication method आ गया। अब यहाँ से इनकी Cross-Multiplication कर देनी है, सिंपल Cross-Multiplication कर देनी है। यहाँ से आ जाएगा x अपॉन इसकी और इसकी मल्टीप्लाई बी वन सी टू, फिर इसकी और इसकी मल्टीप्लाई, यहाँ पे माइनस का साइन लेना है याद रखना, और ये आ जाएगा b two c one is equal to. अब y, y में इसकी और इसकी मल्टीप्लाई करोगे तो आ जाएगा सी वन ए टू, इन दोनों की मल्टीप्लाई करोगे तो आ जाएगा minus c two a one, बीच में माइनस का ही साइन आएगा, इज इक्वल टू फिर माइनस वन अपॉन इन दोनों की multiply a one b two minus A two B one, इन दोनों की मल्टीप्लाई। तो इस फॉर्मूले में सीधा हम रख देंगे, हमारे पास x की वैल्यू आ जाएगी। इन दोनों को कंपेयर करेंगे, इसको और इसको कंपेयर करेंगे तो x की वैल्यू निकल जाएगी, और जब इस वाली को और इस वाली को कंपेयर करेंगे तो y की वैल्यू आ जाएगी। तो यही मेथड है जो हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड में यूज़ करेंगे। एक चीज़ और ध्यान देना, हमने क्या सीखा था कि किस इक्वेशन का सॉल्यूशन कब होगा, कि इक्वेशन का सॉल्यूशन कब होगा। हमने बताया था कि जब a1 और a2 जो है वो not equal to b one upon b two हो। अगर इसको हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन की फॉर्म में लिखना चाहें तो कैसे लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं कि a one into b two is equal not equal to b one, इन दोनों की multiply b one a two, या ए टू हम बी वन बाद में लिख लेते हैं। अब इसको इधर लेके आएंगे तो माइनस का हो जाएगा, a one b two minus a two b one is not equal to, इधर क्या बचा जीरो। तो ये कंडीशन होनी चाहिए, यानी कि ये वाली जो टर्म है, ये वाली टर्म ये जीरो के इक्वल नहीं होनी चाहिए, तभी हमारा सॉल्यूशन हो सकता है। अगर ये जीरो हो गई तो ये वाला क्या बन जाएगा, लास्ट वाला ये क्या बन जाएगा, अगर किसी नंबर के अपॉन में जीरो हो, यानी उसका डिनोमिनेटर जीरो हो, जीरो से डिवाइड करेंगे तो ये हमेशा अनडिफाइंड आता है कि आप उसको कैलकुलेट नहीं कर सकते, अनडिफाइंड होता है ये। हमें इन इक्वेशन को सोल्व करना है। ये दो इक्वेशन गिवन है हमारे पास। सबसे पहले तो हम अपने नॉर्मल फॉर्म में लिखते हैं x minus three y seven, हमें इस तरफ एक्स्ट्रा लग रहा है उस तरफ लेके जाएंगे तो इज इक्वल टू सेवन आ जाएगा। यहाँ से सेकंड इक्वेशन से जो आएगा three x minus three y fifteen जब उधर जाएगा तो प्लस का हो जाएगा। तो ये इक्वेशन हमारे पास फर्स्ट है और ये सेकंड है, हमें इन्हें करना है सॉल्व। हम अपनी जनरल इक्वेशन के नीचे लिख लेते हैं a one x plus b one y is equal to c one, a two x plus b two y is equal to c two. ये हमेशा आप नीचे लिख लेंगे तो आपको समस्या नहीं आएगी, आप इजीली सोल्व कर पाएंगे। अब सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि क्या इस इक्वेशन का सॉल्यूशन है। हम पीछे वाले को चीज़ों को रिकलेक्ट करते हैं, हमने क्या सीखा था, आप बाकी चीज़ें मत लगाओ, आप उन्हीं से चेक करो। A one a two is equal to b one upon b two, ये चेक करेंगे सबसे पहले तो हम। तो उसको चेक करने के लिए हम पहले ए वन ए टू पे जाते हैं। ए वन की जगह क्या है, यहाँ पे देखो इस इक्वेशन में ए वन की जगह तो है वन, बी वन की जगह है माइनस थ्री, साइन हमें साथ लेना है माइनस थ्री, और सी वन की जगह है सेवन। इस इक्वेशन में देखेंगे ए टू की जगह है थ्री, बी टू की जगह है माइनस थ्री और सी टू की जगह है फिफ्टीन। ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी कि ये क्या है। ये हमने सारे कांस्टेंट पता चल गए। तो a one upon a two आ गया one upon three, अब b one upon b two निकालेंगे, b one upon b two, b one upon b two आ गया minus three upon minus three, ये आ गया वन माइनस से माइनस थ्री से थ्री, तो वन आ गया। अब जो हमें पता चला ये तो आया वन बाई थ्री और ये आया वन, तो इसका मतलब क्या है, ये दोनों इक्वल नहीं है, ये not equal to b one upon b two, a one upon a two is not equal to b one upon b two. अब ये चीज़ इक्वल नहीं है तो इसका एक यूनिक सॉल्यूशन है, है ना। हमने क्या बताया था, इसका एक यूनिक सॉल्यूशन होगा। यूनिक सॉल्यूशन है तो अब हम फाइंड आउट करते हैं और वो करेंगे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड से। सबसे पहले हम x लिखेंगे, फिर y लिखेंगे, फिर माइनस वन लिखेंगे। अब x की जगह x वालों को हम छोड़ देंगे, x वाले क्या है ए वन ए टू है, छोड़ देंगे। उसके बाद हम क्या लिखते हैं b one b two, b one b two लिखते थे यहाँ पे, यहाँ पे सी वन सी टू लिखते थे, यहाँ पे ए वन ए टू लिखते थे, यहाँ पे बी वन बी टू लिखते थे। अब उनकी जगह हम उनकी वैल्यू रख देंगे। बी वन की जगह क्या है, बी वन की जगह है माइनस थ्री, बी टू की जगह क्या है वो भी माइनस थ्री, सी वन की जगह क्या है सेवन, सी टू की जगह क्या है फिफ्टीन, यहाँ वाई था। और फिर ए वन की जगह क्या है, ए वन की जगह है वन, ए टू की जगह थ्री, और फिर यहाँ पे माइनस वन होता था और बी वन है माइनस थ्री, और ये क्या है, ये भी माइनस थ्री बी टू भी। अब हमें इनकी क्रॉस मल्टीप्लाई करनी है और अपना फॉर्मूला लगा देना है। आपको अगर सीधा फॉर्मूला ध्यान हो तो सीधा फॉर्मूला अप्लाई कर देना। अब मैं थोड़ा बोर्ड को क्लियर कर लेता हूँ ताकि हमें इजीली क्वेश्चन करने की जगह मिल जाए। अब यहाँ से x upon minus three into fifteen, b one, यहाँ पे बी वन की मल्टीप्लाई, इस इन दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस फिर इन दोनों की मल्टीप्लाई यानी कि माइनस थ्री इंटू सेवन। ऐसे ही y अपॉन इन दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे, seven into three minus fifteen into one equal to, अब माइनस वन अपॉन, अब इन दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे, one into minus three minus इन दोनों की multiply three into minus three. हम अपनी कैलकुलेशन पार्ट अब शुरू कर लेते हैं। एक्स अपॉन इन दोनों की मल्टीप्लाई माइनस फोर्टी फाइव, यहाँ से देखो माइनस माइनस की मल्टीप्लाई प्लस हो जाएगी, plus twenty one is equal to y upon twenty one minus fifteen is equal to minus one upon minus three, minus minus की प्लस हो गई और नाइन। तो x अपॉन बच गया ट्वेंटी फोर माइनस का, क्योंकि माइनस का बड़ा है, is equal to y upon यहाँ पे बच गया आपका सिक्स और ये माइनस वन अपॉन यहाँ पे भी आ गया सिक्स। अब देखो x की वैल्यू निकालनी है तो मुझे फर्स्ट टर्म को लेना होगा और लास्ट टर्म को लेना होगा, यानी x अपॉन, जब ये तीनों चीज़ें इक्वल है तो ये चीज़ इसके इक्वल भी होगी माइनस वन अपॉन सिक्स। और दूसरी तरफ मैं क्या कहता हूँ कि इन दोनों चीज़ों को हम एक साथ लेकर चलते हैं, y upon six is equal to minus one upon six, क्योंकि अगर मैं इन दोनों को साथ रखूँगा तो कोई सोल्यूशन नहीं निकल पाएगा, इसमें तो एक्स वाई ही है। तो ये सब तीनों चीज़ें इक्वल है तो मैंने पहली और आखिरी चीज़ को एक साथ रख लिया, इसको और इसको साथ रख लिया, फिर मैं इसको और इसको साथ रख लूँगा। अब यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे क्या आएगा, six x is equal to minus twenty four और माइनस वन क्या हो जाएगा, प्लस का ट्वेंटी फोर हो जाएगा, मल्टीप्लाई करोगे तो प्लस की आएगी। यहाँ से x की वैल्यू क्या आ जाएगी, ट्वेंटी फोर सिक्स इधर मल्टीप्लाई में था, इधर जाएगा डिवाइड में हो जाएगा और आ जाएगा फोर। यहाँ से y में जब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स तो इधर आ जाएगा, ये सिक्स माइनस सिक्स हो जाएगा, y is equal to minus six, ये मल्टीप्लाई में उधर जाके डिवाइड में हो जाएगा, ये आ गया माइनस वन। यानी यहाँ से जो हमारी x की वैल्यू आई फोर आई और y की वैल्यू माइनस वन आई। हमने क्या किया, फॉर्मूले में सारी वैल्यूज़ रखी और कैलकुलेशन कर दी, फर्स्ट टर्म को और लास्ट टर्म को ले लिया, इन दोनों को कंपेयर करके हमारे पास x की वैल्यू आ गई और जो लास्ट टू टर्म्स है इनको कंपेयर करेंगे तो हमारे पास y की वैल्यू आ जाएगी और हमारा सॉल्यूशन आ गया। हमारे पास क्वेश्चन है कि एक रेक्टेंगल है जिसका एरिया हमने नाइन स्क्वायर यूनिट रिड्यूस कर दिया, तो फाइव यूनिट हमें उसकी लेंथ रिड्यूस करनी पड़ेगी and breadth is increased by three units. If we increase the length by three unit, हमने लेंथ को थ्री यूनिट बढ़ा दिया और ब्रेड्थ को टू यूनिट बढ़ा दिया, then area increase by sixty seven square units. तो हमें उस रेक्टेंगल की डायमेंशन बतानी है। देखो इंक्रीज डिक्रीज किस, किस में हो रहा है, उसकी डायमेंशंस में। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, लेट लेंथ ऑफ रेक्टेंगल हमने मान ली x, ब्रेड्थ हम मान लेते हैं y, तो एरिया क्या आ जाएगा, लेंथ इंटू ब्रेड्थ, यानी कि x y, length into breadth दोनों की मल्टीप्लाई कर दी, एक्स वाई हमारे पास एरिया आ गया। अब वो क्या कहता है कि एरिया नाइन यूनिट रिड्यूस हो जाता है, कि जो एरिया है वो नाइन यूनिट रिड्यूस हो जाता है, कम हो जाता है। कब, जब लेंथ जो है वो फाइव यूनिट रिड्यूस हो जाए, लेंथ में हमने फाइव यूनिट रिड्यूस कर दिया and breadth increased by three unit, breadth क्या थी वाई, वाई में थ्री यूनिट इंक्रीज कर दिया। इन दोनों का एरिया निकालें, दोनों की मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, मल्टीप्लाई करेंगे तो एरिया आ जाएगा। एरिया क्या बोला कि वो नाइन यूनिट कम हो गया, जो पहले था उसमें नाइन यूनिट रिड्यूस हो गया। तो फर्स्ट इक्वेशन तो आपकी इससे बन जाएगी, कैसे बनेगी, अब मल्टीप्लाई करते हैं, पहले x की मल्टीप्लाई दोनों के साथ करेंगे तो x y plus three x, अब माइनस फाइव की मल्टीप्लाई करेंगे तो minus five y minus fifteen is equal to x y minus nine. बाकी सबको एक तरफ ले आएंगे और कांस्टेंट टर्म को दूसरी तरफ ले जाएंगे, यानी x y plus three x minus five y, ये एक्स वाई जब इधर आएगा तो माइनस का हो जाएगा, is equal to minus nine पहले था और यहाँ से फिफ्टीन गया उधर तो प्लस का हो गया। अब x y minus x y plus cancel हो गया तो आ गया three x minus five y is equal to six. तो हमारे पास फर्स्ट इक्वेशन आ गई है। अब हमें सेकंड इक्वेशन निकालनी है। सेकंड इक्वेशन की क्या कंडीशन है, increase the length by three. हमने लेंथ को थ्री से इंक्रीज कर दिया और ब्रेड्थ को टू यूनिट्स, तो हमने y को टू यूनिट्स इंक्रीज कर दिया, तो जो एरिया था वो इंक्रीज हो गया। कितना इंक्रीज हो गया, सिक्सटी सेवन स्क्वायर यूनिट। पहले एरिया इतना था, इसमें सिक्सटी सेवन इंक्रीज हो गया। ये चीज़ हो गई। अब वही क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। पहले तो हम x की मल्टीप्लाई इस सारे के साथ करेंगे तो आ जाएगा x y plus two x, फिर प्लस थ्री की plus three y plus six is equal to x y plus sixty seven. अब एक्स वाई वाले एक तरफ और कांस्टेंट टर्म एक तरफ, उधर एक्स वाई इधर आएगा तो माइनस एक्स वाई हो जाएगा, सिक्सटी सेवन इधर पहले था ये उधर जाएगा तो माइनस सिक्स हो जाएगा, x y minus x y plus. तो हमारे पास जो सेकंड इक्वेशन आ गई वो आ गई two x plus three y is equal to sixty one. ये हमारे पास सेकंड इक्वेशन आ गई। ये हमारी दो इक्वेशन है, ये फर्स्ट और सेकंड। अब यहाँ पे कोई कंडीशन नहीं दी हुई, हमें इन इक्वेशन को कैसे भी सोल्व कर सकते हैं। या तो हम कर सकते हैं अपने first method substitution method, second method कौन सा एलिमिनेशन मेथड, या अब जो आज हम कर रहे हैं कि बाई क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। तो हम आज क्रॉस मल्टीप्लिकेशन सीख रहे हैं, आज हम उसी मेथड को इसमें अप्लाई करते हैं। तो हम सबसे पहले वही करेंगे, एक्स वाई और माइनस वन लिखेंगे, उसके बाद एक्स वाले को छोड़ देंगे, बी वन बी टू आता था यहाँ पे, फिर सी वन सी टू आता था, फिर ए वन ए टू आता था, और यहाँ पे लास्ट में फिर बी वन बी टू आता था। हो गया। अब अपना फॉर्मूला लगाएंगे, x अपॉन इन दोनों की क्रॉस मल्टीप्लाई यानी कि minus five into sixty one, फिर इन दोनों की minus three into six is equal to y upon इन दोनों की क्रॉस मल्टीप्लाई यानी कि सिक्स इंटू टू, इन दोनों की cross multiply minus three into sixty one is equal to minus one upon इन दोनों की cross multiply three into three minus इन दोनों की क्रॉस मल्टीप्लाई यानी टू इंटू माइनस फाइव।
यहाँ से सोल्व किया तो ये आ गया माइनस थ्री ट्वेंटी थ्री, आप सोल्व कर लेना। और y अपॉन यहाँ से इसको सोल्व करेंगे तो माइनस वन सेवेंटी वन आ गया, और यहाँ से सोल्व करेंगे तो माइनस वन अपॉन नाइनटीन आ गया। अब हमें x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो इसको और इसको कंपेयर करना पड़ेगा, यानी x upon minus three twenty three is equal to minus one upon nineteen. अब x की वैल्यू निकालनी है, x को एक तरफ रखेंगे, बाकी इसको दूसरी तरफ लेके चले जाएंगे। माइनस वन अपॉन नाइनटीन तो था ही इधर पहले, तो इधर डिवाइड में था, ये वाला डिवाइड में था, उधर जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा। अब यहाँ से ये कुछ कैंसिल होता है तो कर दीजिए सेवनटीन और माइनस ये है और माइनस ये है, ये दोनों माइनस माइनस क्या हो जाएंगे, प्लस प्लस का सेवनटीन आ गया। अब लास्ट की टू टर्म्स लेते हैं, y upon minus one seventy one is equal to minus one upon nineteen. यहाँ से जो y की वैल्यू आएगी क्या आएगी, minus one upon nineteen into ये वन सेवेंटी वन जब उधर जाएगा तो मल्टीप्लाई में हो जाएगा। जब मल्टीप्लाई में होगा वन सेवेंटी वन माइनस और माइनस तो प्लस आएगा हमारा रिजल्ट, और यहाँ से नाइनटीन नाइन जा वन सेवेंटी वन, तो ये प्लस का नाइन हमारे पास ये आ गया। तो हम क्या कह सकते हैं कि x जो आया, x की वैल्यू हमारे पास आई सेवनटीन, यानी हमने जो माना था, हमने माना था कि उस रेक्टेंगल की लेंथ है, x हमारे पास आ गया सेवनटीन, और x को हमने क्या माना था, length of a rectangle, rectangle की लेंथ सेवनटीन आ गई तो सेवनटीन यूनिट्स, और ये नाइन आया तो ये आ गया नाइन यूनिट्स, यानी ब्रेड्थ आई नाइन यूनिट्स और हमारे पास जो लेंथ आई वही सेवनटीन यूनिट्स, और हमारा क्वेश्चन हो गया सॉल्व। इसी तरह से हम इस मेथड को अप्लाई करेंगे। उम्मीद करता हूँ आप सभी को ये तीनों मेथड्स अच्छी तरह समझ में आ गए होंगे, substitution method, elimination method and last one cross multiplication method. यदि इसके अलावा भी अगर आपको फिर भी कोई डाउट्स हैं, कोई क्वेश्चन में आप फंस रहे हैं, हमें comment section में शेयर करें, आपको उसका सोल्यूशन डेफिनेटली दिया जाएगा। ज़्यादा डिटेल्स के लिए आप हमारी website W W W dot EduEvoke dot C O dot in पर विजिट कर सकते हैं। आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you for watching the video. Take care.